फिल्म 3 Idiots से जुड़े अनसुने किस्से। फिल्म 3 Idiots भारतीय cinema की एक ऐसी फिल्म है जिसने न केवल बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाई बल्कि दर्शकों के दिलों में भी गहरी छाप छोड़ी। Rajkumar Hirani द्वारा निर्देशित इस फिल्म ने शिक्षा प्रणाली और छात्रों की चुनौतियों को एक नए दृष्टिकोण से पेश किया। यहाँ हम इस फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने किस्सों पर प्रकाश डालते हैं। फिल्म का विचार और प्रेरणा। 3 Idiots फिल्म का मूल विचार चेतन भगत की किताब 5.7 से प्रेरित था। हालांकि कहानी में कई बदलाव किए गए जिससे यह और भी रोचक बन गई। हिरानी और उनके सहलेखक अभिजीत जोशी ने इस कहानी को छात्रों की वास्तविक समस्याओं से जोड़ने का प्रयास किया। उनका यह प्रयास सफल भी हुआ और लोगों के बीच इस फिल्म को काफी लोकप्रियता मिली और यह फिल्म सफल साबित हुई। कास्टिंग का सफर। फिल्म में आमिर खान, आर माधवन और शर्मन जोशी ने मुख्य भूमिकाएं निभाई हैं, लेकिन पहले इन भूमिकाओं के लिए कई अन्य अभिनेता भी विचाराधीन थे। आमिर खान ने पहले शर्मन जोशी का किरदार निभाने का सोचा था, लेकिन अंततः उन्होंने रणछोड़ दास की भूमिका को अपनाया। फिल्म की Shooting असली कॉलेज में हुई। फिल्म के कुछ दृश्य वास्तव में भारतीय तकनीकी संस्थानों में शूट किए गए थे। कई सीन जिसमें कॉलेज कैंपस दिखाना था वह असली कॉलेज में ही शूट किए गए थे ताकि इसे वास्तविकता के साथ पर्दे पर उतर जा सके। यह दृश्य कॉलेज के छात्रों के जीवन की वास्तविकता को दर्शाने में सफल रहा। संगीत और गाने। फिल्म का संगीत, जिसे शांतनु मोइत्रा ने कंपोज किया है, गाने भी दर्शकों को बहुत पसंद आया। गाने ऑल इज वेल की रचना के पीछे एक मजेदार किस्सा है। इसे शूट करने के लिए आमिर खान और अन्य कलाकारों ने कई बार इसे गाया और एक अनौपचारिक माहौल में इसे रिकॉर्ड किया। यही गाना इस फिल्म का सबसे बड़ा हिट गाना साबित हुआ। कई बार फिर से Shooting, कुछ सीन को बार-बार शूट करना पड़ा। कुछ दृश्य को सही तरीके से शूट करने के लिए कई प्रयास किए गए। यह फिल्म की गंभीरता को दिखाता है कि हर सीन को प्रभावी ढंग से पेश करने की कितनी कोशिश की गई। डायरेक्टर हिरानी किसी भी सीन को लेकर कोई लापरवाही नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने हर दिन के साथ परफेक्शन रखा। सेट पर रहता था मस्ती का माहौल। Shooting के सेट पर हमेशा मस्ती का माहौल रहता था और सभी कलाकार आपस में मस्ती मजाक करते रहते थे। सभी कलाकारों के बीच अच्छी बॉन्डिंग बन गई थी, जिससे उनकी शरारतें और बढ़ गईं। इसी बॉन्डिंग और मस्ती मजाक का असर पर्दे पर भी देखने को मिला, जब आमिर, माधवन और शर्मन की दोस्ती प्रभावी ढंग से पर्दे पर नजर आई। समाज पर असर। फिल्म के रिलीज होने के बाद छात्रों और माता-पिता के बीच शिक्षा के प्रति सोच में बदलाव आया। यह फिल्म छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य और शिक्षा प्रणाली पर ध्यान केंद्रित करती है, जो कि उस समय की एक आवश्यक आवश्यकता थी। कास्ट की दोस्ती। फिल्म की Shooting के दौरान आमिर, माधवन और शर्मन के बीच गहरी दोस्ती विकसित हुई। Shooting के बाद भी ये तीनों कलाकार एक दूसरे के साथ जुड़े रहे और आज भी एक दूसरे के संपर्क में हैं। फिल्म के संदेश। 3 Idiots का सबसे महत्वपूर्ण संदेश है कि छात्रों को अपनी रुचियों का पालन करना चाहिए, बजाय इसके कि वे सामाजिक दबाव में आकर अपने भविष्य को सीमित करें। यह संदेश आज भी युवाओं को प्रेरित करता है। यही सोचकर इस फिल्म का निर्माण किया गया था और उनका यह प्रयास सफल भी रहा। 3 Idiots एक ऐसी फिल्म है जिसने न केवल मनोरंजन किया बल्कि समाज में महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार करने के लिए भी मजबूर किया। यह फिल्म एक प्रेरणा स्रोत बन गई है जो आज भी नई पीढ़ी के लिए महत्वपूर्ण है।